हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे subject social studies class three assignment first. तो बच्चों, सभी वीडियो को ध्यान से देखिए। फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, how can we utilize our time. तो बच्चों, हमें क्वेश्चन पूछा गया है कि हम हमारे टाइम को कैसे यूटिलाइज़ कर सकते हैं, यानी कि कैसे हम समय का उपयोग कर सकते हैं। तो आप सभी अपना आंसर यहाँ लिख के बताएंगे कि किस तरह से आप सभी अपने टाइम का यूटिलाइज़ कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है बच्चों, how did you stay connected with your teacher in past two years. बच्चों, अब सेकंड क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि पिछले दो, दो साल हमारे कोविड नाइन्टीन में गए हैं, ठीक है, इस दौरान आप लोग स्कूल में आए नहीं थे, तो आप लोग अपने जो टीचर्स हैं, जो आपको स्कूल में टीचर्स पढ़ाते हैं, उनके साथ किस तरह आप कांटेक्ट में रहे थे, किस तरह से आप उनसे कनेक्टेड रहे, जुड़े हुए रहे, तो इसका भी आप अपना उत्तर सभी लिखें। Next question number three, write the name of your favourite sport और गेम। बच्चों, आप सभी को अपना यहाँ पे फेवरेट कोई भी स्पोर्ट या गेम जो है उसका यहाँ पे नाम लिखना है। जैसे बहुत सारे गेम होते हैं, hockey, ludo, chess, carrom, badminton, cricket, football. तो जो बच्चों आपका फेवरेट है उसका आप यहाँ नाम लिखेंगे। Question number four, write two three lines on your favourite festival. अब बच्चों, फेवरेट फेस्टिवल यानी कि त्यौहार। तो बच्चों, आप सभी का कोई ना कोई फेवरेट फेस्टिवल ज़रूर होता होगा, जैसे होली है, दिवाली है, ईद है, रक्षाबंधन है, मकर संक्रांति है। तो इस तरह से बच्चों आप भी का जो भी फेवरेट फेस्टिवल है उसके ऊपर दो से तीन लाइन यहाँ आप सभी को लिखनी है। तो इस तरह से आप सभी को एस एस असाइनमेंट वन के अंदर क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो आप सभी को इस तरह से अपने आंसर्स यहाँ लिखने होंगे। नेक्स्ट बच्चों, असाइनमेंट टू हम यहाँ पे देखेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है बच्चों, find out the name of five buildings of Delhi from the puzzle given below. बच्चों, दिल्ली में कोई भी फाइव बिल्डिंग्स का आपको यहाँ पजल में से नेम फाइंड आउट करना है, ठीक है। जैसे दिल्ली में रेड फोर्ट है, ठीक है। तो बच्चों इस तरह से आप सभी इनके यहाँ पे, अ, फाइंड आउट करके पजल में और यहाँ पे बताएंगे। Question number two, write any three ways by which you can convey your message to your friends और रिलेटिव्स। बच्चों, आप सभी को यहाँ पे बताना है कि आप किस तरह से अपने जो मैसेज हैं वो अपने दोस्त और अपने रिलेटिव तक पहुँचाते हैं। कोई भी तीन तरीके आपको बताने हैं।
Next question number three, write the name of four directions, which direction the sun rises from. तो बच्चों आप सभी को यहाँ पे बताना है, देखिए कि कौन सी फोर डायरेक्शंस है, ठीक है, डायरेक्शंस कौन सी होती है फोर, और आपको बताना है कि सन कहाँ से राइज होता है, कहाँ से सन उगता है। Next question number four, when you go to your village from Delhi which means of transport you use, name them. बच्चों दिल्ली से जब आप अपने गांव जाते हैं तो आप कौन सा कौन सा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट आप यूज़ करते हैं जिसमें आप बैठ के जाते हैं, यातायात के साधन। ठीक है बच्चों, तो आप सभी इसका नाम यहाँ लिखेंगे, जैसे car, bus, auto rickshaw, metro. तो बच्चों जिसका भी आप यूज़ करते हैं आप सभी उनका नाम यहाँ लिखेंगे। इस तरह से आप सभी अपनी वर्कशीट को सॉल्व करें। I hope आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में आप सभी मुझे कमेंट ज़रूर करके बताएं कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप सभी जल्दी से जाइए रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching the video. Have a nice day students.